हेलो एवरिवन एज वी नो जी टवंटी सम्मिट आज एंड हो चुकी है जो टू डेज के लिए थी 15 और 16 नवंबर को इसको होस्ट करना था इंडोनेशिया बाली के अंदर इस सम्मिट को होस्ट किया गया प्राइम मिनिस्टर ओफ इंडोनेशिया जोको वीबोर्डो के दव अब क्या थीम रही इंडोनेशिया के तरफ से जी टवंटी सम्मिट के लिए वो थीम रही रिकवर टूगैदर रिकवर स्टोंगर इसके अंदर 19 कंट्रीज हैं और एक यूरेपियन यूनियन है यह कंट्रीज 85 परसेंट ओफ वर्ल्ड एकोनोमी रखते हैं और 2 बाइ 3 पो और कार्बन एमिशन वार जैसे सिच्वेशन सीविल वार लाइक सिच्वेशन न्यूकिलियर जो कंट्रीज न्यूकिलियर कैपेबल है उनको काबू में रखने के लिए तो पहुत सारी इसमें डिसकस किया जाते हैं यह हर साल अलग-अलग कंट्री में इसके मेंबर होस्ट क प्रोग्लम हो तो उसके बारे में भी डिसकस किया गया ग्लोबल हैथ आर्किटेक्टर के बारे में डिसकस किया और सबसे इंपोर्टेंट सस्टेनेबल एनरजी ट्रांजिशन को डिसकस किया एज वीनो कार्बन एमिशन बहुत जादा हो रहा जिसके वज़ए से पोलूशन बहुत ज़्यादा और अगलेसे मेल्ट हो रहे हैं ग्रीन हाउस इफेक्ट बढ़ रहा है और ओल टेंपरिचर राइज कर रहा है और डिजिटल ट्रांसफोर्मेशन के बारे में भी बात की गई यह सम्मिट 2023 के अंदर इंडिया होस्ट करने वाला है परगती मैदा न्यू दिल्ली के अंदर और G20 यह 2023 का उन्होंने लोगो भी रिवील कर दिया गया है और इसकी अधख्षा करेंगे परगती मैदा न्यू दिल्ली के अंदर प्राइम मिनिस्टर ओफ इंडिया 2023 सेप्टेंबर के अंदर अब कुछ मोमेंट्स के बारे में डिसकस करते हैं जो T20 समिट के अंदर रही नरेंदर मोदी सी जिंपिंग से मिले और उन्होंने एक हैंडशेक भी किया उसके बाद और इसी सुनक जी से भी मिले उन्होंने उनसे भी बाते की और इसी सुनक और इंडिया की फ्री ट्रेड एगरिमेंट के बारे में उन्होंने बात की आपने कुछ पॉइंट्स रखें उसको प्लेजिज लिखी इंडिया कार्बन एमिशन कब जीरो करेगा चाइना ने प्लेजर की यूएस ने कुछ फ़र भी बदा के रिनेवल एनर्जी के अंदर ओ इतने फंड अलावड करेंगे करेंगे उसके अलावा और भी बहुत सारे कंट्री से जो स्टेट ओफ हैड या प्रेजिडेंट प्राइम मिनिस्टर हैं उन से हमारे नरेंदर मोधी जी मिले इमेल मैकरों से वो मिले जो बाइडन से वो मिले इवन जस्तिन वबो ओफ कैनेडा उन से वो मिले बहुत सारे प्रेजिडेंट से वो मिले अब इंडिया ने अपना क्या इंस्टांस रखा इसके अंदर क्योंकि next year इंडिया इसको होस्ट करने वाला है तो इंडिया ने main focus renewable energy, solar energy, global health architecture, digital transformation के उपर ही रखा